Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे क्या डिफरेंस है, what is the difference between the rhinoplasty and septoplasty. But video में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी हेल्थ से रिलेटेड, ईएनटी से रिलेटेड एडवांस वीडियोज़ आपको मिलते रहें। दोस्तों यह एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन है, बहुत बार फ़ोन पे या मेरे जो है यूट्यूब कमेंट बॉक्स पे या जैसे बहुत सारे ओपीडी में कि सर दोनों nose सर्जरी हैं, क्या है rhinoplasty एंड क्या septoplasty, क्या मेरा septoplasty से पूरा नाक ठीक नहीं हो सकता, क्या मुझे rhinoplasty करानी ही पड़ेगी। दोस्तों अच्छे से दोनों सर्जरी फर्स्ट ये हमें जान लेना चाहिए, ये दोनों जो सर्जरी हैं वो nose से रिलेटेड सर्जरी हैं, nose की ही सर्जरी है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं septoplasty की, दोस्तों septoplasty जो सर्जरी है ये नाक का जो septum है उसको ठीक करने के लिए सर्जरी होती है, उससे हम septoplasty सर्जरी बोलते हैं। Rhinoplasty एंड septoplasty में फ़र्क जानने के लिए थोड़ा सा संक्षिप्त में हम नाक की बनावट पे डिस्कस करते हैं कि जो नाक का ये पिरामिड जो बनाया है गॉड ने, इसके बीच में एक पतली बोन होती है जिसको हम septum बोलते हैं, that divide the nose in the two equal symmetrical part. Nose को दो बराबर पार्ट में डिवाइड करती है और हमारे को दोनों तरफ से बराबर सांस आता है, इक्वल ब्रीदिंग आता है, ठीक है। ये हमारे इस septum का रोल है। दोस्तों ये अगर septum जो है एग्जैक्ट जो है nose की मिड लाइन में नहीं होके एक तरफ डेविएटेड होता है, या तो राइट साइड में या लेफ्ट साइड में, या घुमा हुआ होता है या बकल्ड होता है, तो उसको क्या है डीएनएस बोलते हैं, डेविएटेड नेजल septum. सो दोस्तों अगर इस डेविएटेड नेजल septum के कारण जो है हमारे को ब्रीदिंग में जो है ब्लॉकेज होता है या जो भी प्रॉब्लम है या nose से ब्लीडिंग होती है, whatever we have the problem, तो उसको जो करेक्शन करने के लिए जो ऑपरेशन किया जाता है उसको क्या बोलते हैं, septoplasty. So septoplasty first entirely endoscopic है, उसमें नाक के बाहर से कहीं कोई चीरा या पट्टी नहीं लगाया जाता, वो टोटली एंडोस्कोपिक टेक्निक से ठीक किया जाता है। आ, अगर हम दूसरी सर्जरी की बात करते हैं, क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है कि जो नाक का septum जो अपना टेढ़ा मेढ़ा है, डीएनएस है, उसके कारण अगर नाक की जो बाहरी शेप में कोई परिवर्तन नहीं है, अगर बाहर का हमारा जो है nose बिल्कुल नॉर्मल है, तो हमारा septoplasty के माध्यम से उसको ठीक कर सकते हैं। अगर हमारा nose जो है उस डिफॉर्मिटी और विकृति के कारण बाहर से भी विकृत है, यानी पूरा का पूरा nose टेढ़ा है, nose के ऊपर बम्प आ गया या हमारा टिप एक तरफ जा रहा है, ठीक है ना, तो इस जो डिफॉर्मिटी को करेक्ट करने के लिए जिसमें दोनों चीज़ें देखी जाती हैं, दोनों कौन सी, कॉस्मेटिक रिगार्डिंग जो हमारा अपीयरेंस है nose का उसको भी ठीक किया जाता है, और दूसरा हमारा जो है functional aspect, functional that means regarding the breathing. So if you want to improve both in the look and the breathing, Then we go for the rhinoplasty procedure. उसमें दोनों चीज़ें की जाती हैं। गोल उद्देश्य जो उस सर्जरी का क्या है कि we just get a blockage free nose, हमारा nose ब्लॉकेज फ्री होना चाहिए। सो सेकंड, हमारा जो भी जो हमारा इश्यू है, हाँ, अगर हमारा nose ब्रॉड है, हमारे nose पे बम्प है या हमारा nose के ऊपर जो है वो टेढ़ा मेढ़ा है, तो इसको भी ठीक करना, इसको हम जो है rhinoplasty बोलते हैं। सो दोस्तों, rhinoplasty सर्जरी के बाद में हमारा जो nose पे है septoplasty से दो चीज़ें अलग होती हैं। पहला, इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। अमूमन अगर हम septoplasty सर्जरी की बात करते हैं तो हार्डली घंटे भर में वो सर्जरी हम फिनिश कर सकते हैं। बट rhinoplasty में दोस्तों उस nose का जो है वो बैलेंस जो है उसका एसिमेट्री को बैलेंस ठीक करने के लिए, रेस्ट ऑफ फेस से बैलेंस करने के लिए अमूमन ढाई से तीन घंटे उसमें लगते हैं। दूसरा, सर्जरी जब हम करते हैं तो उसका जो इंसीजन है, यहाँ पे क्या है, nose के नोस्ट्रिल इनसाइड और यहाँ पे एक जो है वो इंसीजन लगता है, जिससे इस एंटायर nose को डिग्लोविंग किया जाता है, स्किन को ऊपर उठाया जाता है। ये अलग बात है कि जब हम उसको ठीक करते हैं उसके बाद उसको सूचर लगा देते हैं तो nobody can recognise and usually ये निशान हमारे को इतना पता नहीं लगता। तीसरा फ़र्क दोस्तों इसमें क्या है कि rhinoplasty के बाद में क्या है, जो हमने पूरा ये जो हमारा सिस्टम है, जो हमारा nose का फ्रेमवर्क है, जिसको हमने चेंज किया है, उसकी प्रोटेक्शन के लिए nose के ऊपर एक प्लास्टर लगाया जाता है, एक स्प्लिंट लगाया जाता है टेन डेज के लिए, जिससे जो हमने जो चेंजेज जो हमने किए हैं वो चेंजेज डिस्टर्ब नहीं हो। सो क्या फ़र्क हुआ, हमारा अपीयरेंस में चेंज हुआ, हमारा बाहर जो है हमारा इंसिजन लगा और nose के ऊपर एक प्लास्टर लगा है। सो, ये डिफरेंस है septoplasty है rhinoplasty में। Septoplasty में कहीं नाक के ऊपर प्लास्टर लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने nose का जो हमारा जो अपीयरेंस का कोई इश्यू नहीं है, हमारा फंक्शनल का इश्यू था जो हमने septum को ठीक कर लिया। इसलिए दोस्तों अगर आप septoplasty करा रहे हो या rhinoplasty करा रहे हो, ये आपके सर्जन से अच्छे से इत्मीनान से डिस्कस कर लेना चाहिए कि क्या मेरे को septoplasty से मेरा nose ठीक हो जाएगा या मुझे rhinoplasty की ज़रूरत है। दोस्तों एक बड़ी ही इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसका हम डिस्कस करेंगे। बहुत बार आपके nose के अंदर जो है वो आपको लगता है कि मुझे septoplasty ही कराना है, लेकिन nose की बाह्य विकृति भी होती है, लेकिन बाह्य विकृति के लिए पेशेंट कीन टू डू नहीं है। He is happy with nose, उसको लगता है कि मेरे जो बाहर से सेप ठीक है, मेरे को अभी septoplasty ही कराना है। दोस्तों अगर आप एज ए rhinoplasty सर्जन जो है, अगर आप रिकमेंडेशन अगर आप चाहते हैं तो अगर आप दोनों काम अगर आप साइमल्टेनियस कराना चाहते हैं तो वो ज़्यादा बेटर है। उसका रीज़न ये है कि अगर हम जो है rhinoplasty और ये septoplasty अगर सेम कंडीशन पे करते हैं तो दोस्तों septoplasty में जो हम एक्सिस यानी जो बढ़ा हुआ हमारा septum कार्टिलेज है जो हम निकालते हैं उसको जो रीसेट करते हैं, तो वो जो ग्राफ्ट का जो मटेरियल है, जो excess part of septal cartilage है, वो nose के रिकंस्ट्रक्शन में यूज में ले लिया जाता है।
बहुत बार दोस्तों जो सेकेंडरी या रिवीजन केस हैं जिनकी पहले septoplasty सर्जरी हो चुकी है और वो अब rhinoplasty कराना चाहते हैं, तो उनके लिए फिर वो ग्राफ्ट का जो मटेरियल है वो हमारे को क्या है कि ईयर से या रिब से लेना होता है। तो ये चीज़ जो अगर आप साइमल्टेनियस साथ में कराते हैं तो उसको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये उसका एडवांटेज है और एक सिटिंग में आपके दोनों सर्जरी साथ हो जाएंगी। This is the advantage. So दोस्तों ये आपने जाना कि क्या rhinoplasty है, क्या septoplasty है, कब मुझे septoplasty की ज़रूरत है, कब मुझे rhinoplasty की ज़रूरत है। So I think this information regarding the septoplasty and rhinoplasty is useful for you and definitely you can share this information to your family and friends just to create awareness about the uh, difference between the septoplasty and rhinoplasty. And दोस्तों इसके रिगार्डिंग आपका कोई सवाल है आप मेरे को मेरे कमेंट बॉक्स में आप डाल सकते हैं, जिससे उसका डेफिनेटली उसका रिप्लाई मिलेगा। एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले उपयोगी वीडियोज़ की जानकारी मिलती रहे। Thank you.